ये बिल्कुल जरूरी नहीं कि हर बार फैंसी प्रोड़क्ट ही काम आए कभी-कभी आपके घर में मौझूद कुछ प्राकृतिक उत्पाद भी आपके बालों के लिए काम कर सकते हैं सुन्दर, घने और लंबे बाल किसे नहीं चाहिए परन्तो इस भाग दोड़ भरी जिंदगी में बालों की सही केर कर पाना बहुत मुश्किल है बढ़ता पॉलुशन, ग्लोबल वाबिंग और अन्य तरह की प्राकृतिक बदलाओ की वज़ा से बाल काफी ज़्यादा डैमेज और कमजोर होते जा रहे हैं इसके साथ ही सूरज की हानिकारक किरणे, स्कैल्प्स हैल्थ को बुरी तरह प्रवावित करते हैं इस वज़ा से धीरे धीरे लोगों की हेर रोध कम होती जा रही है इतना ही नहीं, ये सभी फैक्टर्स बालों की सहत को काफी ज्यादा नुक्सान पहुंचाते हैं ऐसे में आपको इस समस्या का हल खुद ही निकालना होगा यदि आप बालों को ज्यादा समय नहीं दे सकते, तो कम से कम सब्ता में दो दिन ऑईलिंग जरूर करें बाल और स्कैल्प्स की सहत को बनाए रखने के लिए ये सबसे आसान और प्रभावी तरीका है परन्तो हेर ग्रोथ के लिए सही ओयल का चैन करना भी बहुत जरूरी है इसलिए आज के वीडियो में हम ऐसे महतोपूर्ण पोशत तत्वों से भरपूर कुछ तेल की बात करेंगे कुछ ओयल्स की बात करेंगे जो हमारे हेर ग्रोथ को प्रमोट करने के साथ ही बालों से जुड़ी अन्य समस्याओं से निजात दिलाने में भी काफी कारगर साबित होंगे सबसे पहले बात करते हैं कोकोनट ओयल की कोकोनट ओयल की जब भी हम बात करें तो सीधा सा मतलब है प्योर कोकोनट ओयल coconut oil में मौझूद vitamin E और antioxidants damage hair को repair कर सकते हैं और बालों को soft और tiny बनाये रख सकते हैं वहीं एक research में बताया गया है कि प्राकरतिक रूप से देखा जाए तो coconut oil बालों से जुड़ी समस्याओं से निजात पाने का एक सबसे अच्छा विकल्प हो सकता है coconut oil follicles के अंदर जाकर hair growth को बढ़ावा देता है और साथी बालों को नमी परदान करता है इसके साथ ही ये split ends को रोकता है वहीं यदि इसके साथ अन्ने herbs जैसे ब्रिंगा, ब्रम्मी, कड़ी पत्ता इतियादी प्रयोग किया जाए तो ये बालों के लिए किसी चमतकार से कम नहीं होता वो एक सीमित समय में ही बालों को अच्छी growth दे सकता है आखिरे नारियल का तेल आपको मिलेगा कहां से बाजार में आजकल कई तरह के नारियल तेल मिल रहे हैं जिनके नाम कोई parachute के नाम से है कोई किसी नाम से तो कोई किसी नाम से लेकिन आपने अपने घर के आसपास तलाश करनी है तेल की कच्ची घानी अगर कच्चे तेल की घानी मिल जाती है तो वहाँ पर आप नारियल का तेल निकल वाकर ला सकते हैं या उनके पास अगर नारियल तेल है जो प्यूर निकाला गया है वो लेकि आए वो आपके बालों के लिए सरवोत्तम है क्योंकि बाजार से जो आप लेकि आएंगे तेल उसमें दूसरे पामोली नॉयल वगेरा मिक्स रहते हैं जो आपके बालों को स्वास्ते प्रदान करने के बजाए उनको काफियत तक नुकसान भी पहुचा सकते हैं दूसरे नंबर की बात करें तो दूसरे नंबर पर आता है तिल का तेल जिसको हम सीजम वायल भी कहते हैं ये तेल विटामिन E का एक अच्छा सुरोत होता है सालों से आयुरवेद में बालों से जुड़ी समस्याओं की दवाईयों को बनाने में तिल का तेल प्रियोग होता चला आ रहा है तिल से बना ये तेल हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है और री ग्रोथ में काफी ज्यादा फाइदे मन दोता है इसके साथ ही इसे गर्म करके अपलाई कर सकते हैं स्केल्ट्स को हेल्दी रखता है और डेंडर जैसी समस्याओं को आपके बालों के आसपास भी बटकने नहीं देता तिल के तेल में आप काले या फिर सफेद किसी भी तरह के तिल का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन काले तेल को आयरुवेद में जाधा लापकारी बताया गया है। तीसरे नमबर पर आता है आलिव आयल। आलिव आयल में भरपूर मात्रा में विटामीनी मौजूद होता है, जो हेर ग्रोज को प्रोमोट करने के लिए एक आवश्यक पोशक्तत्तु है। ये बालों की नम्य को बनाये रखता है, वहीं रूसी और बेजान बालों की समस्या से निजात दिलाने में भी ये काफी हद तक मदद करता है। इसकी एंटी अक्सिजेंट प्रोपर्टी बाल और स्किन दोनों के लिए काफी फायदे मन्द होती है। ये स्कैल्प्स हेल्थ को भी बनाये रखता है। नेशनल लाइबरिरी ओफ मेडिसिन द्वारा प्रकाशिट डेटा के अनुसार ओलिव आयल में एंटी इंप्लिमेटरी प्रोपर्टी पाई जाती है। ये प्रोपर्टी डेंडरफ और हेयर फॉल जैसी समस्याओं को कम करने में काफी मदद कर सकती है। इसके साथ हेयर ग्रोथ को भी प्रमोट किया जा सकता है। अब बात करते हैं आलमंड हेयर ओयल की। आलमंड हेयर ओयल विटामिन B, विटामिन K और विटामिन E का एक अच्छा स्रोत माना जाता है। आलमंड ओयल में विटामिन B, विटामिन K और विटामिन E भरपूर मात्रा में होता है। ये सभी पोशत्त को हेयर ग्रोथ के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है विटामिन A आक्सिडेटिव स्ट्रेस को कम करने में मदद करता है वहीं इसमें मौजोद विटामिन B7 बायोटीन के नाम से जाना जाता है जो की हेयर ग्रोथ को प्रमोट कर सकता है यदि आपके बाल रफ और ड्राई हो गए हैं तो इन पर आलमंट हेर ओयल अपलाई करे ये मौजोड को सील करने में मदद करता है और बालों की जड़ने के समस्या को भी काफी हद तक कम कर देता है ऐसा ही एक और तेल है आरगन हेर ओयल आरगन हेयर आयल बालों की हेल्थ को लंबे समय तक बनाये रखता है ये बालों को हाइडरीट करने के साथ इसे परियाप्त नमी भी परदान करता है वहीं स्केल्प्स के अंदर तक जाकर उसे जरूरी पोशन देता है इसकी एंटी अक्सिडेंट प्रॉपर्टी हेयर डैमेज को रिपियर करती है औरगन विटामिन ए और विटामिन ए का एक अच्छा स्रोथ है ये सभी पोशक तक तो हेयर डैमेज को रिपियर करके हेयर ग्रोथ को प्रमोट करने का काम करते हैं और्गन हेरायल इस्प्लिट एंड्स की समस्या से निजात दिलाने में भी काफी हद तक सहायक हो सकता है। खास कर यदि आप रूखे और बेजान बालों से परेशान हैं तो इसका इस्तेमाल आपके बालों को मास्टराइज करने और स्मूथ और सिल्की बनाने में काफी मददगार साबित हो सकता है। ये सबी तेल आप अपने वातावरण के अनुसार या आपकी उपलब्दता के अनुसार इस्तेमाल कर सकते हैं। बस कोशिश आपको यही करनी है कि ये जो भी तेल आप लेकिया हैं इनकी प्यूर्टी इनके शुद्धता पर खास ध्यान देना है। क्योंकि उसमें शुद्धता के नाम पर आपको कई मिलावटी तेल भी आपको उसमें मिल जाते हैं। जो आपके बालों की ग्रोध तो नहीं करते हैं, हाँ आपके बालों को डैमेज जरूर कर सकते हैं। ऐसे में हमारा विश्वास हमारी प्राकर्तिक और नेचरल चीजों से दूर होता जाता है और हम आयूरवेद से बहुत दूर हो जाते हैं। हमारे दिमाग में चाप बन जाती है कि आयूरवेद चीजें काम नहीं करती हैं। आयुर्वेदिक चीजें या घरिलू चीजें या पुरातन चीजें जो भी हमारे शास्त्रों में वरणित हैं उनको अगर शुद्ध मात्रा में आप इस्तेमाल करते हैं तो वो 100% रिजल्ट दिखाते हैं आशा करता हूँ आज की जानकारी आपके काफी काम की रही होगी वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी किसी नई इंफर्मिशन के साथ तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरम